वेलकम टू संतनु बाट्स के स्टॉट्स फेंच स्वीज जुग तो सीदकाल में एक चीज बाट्स का प्रब्लेम होता है आखो का प्रब्लेम आज सांस नेलने का प्रब्लेम जो गरम मदब शामान रिया रेनी सीजन में भी हो सकता है या होते रह रहे इस टाइम पे कुछ मे प्रब्लेम हो रहा है तो अध्रग और गल्म जिसको हम लोग काला मरीज मतलब मिट्चा बोलते हैं चोटा-चोटा जो बॉल जैसे मिटा है उसका पानी गारा बनाके जरूर पिलाई बहुत मदद साबीत होता है अगर हम लोग केमिकली सोचे मतलब होएपातिक के केमिकली का मतलब वो सारे चीज़ नहीं मैडिसिन मतलब अलापातिक के इंग्लिज मेडिसिन के बाद नहीं भोल रही हम वह पातिक देशी मेडिसिन के बाद बोल रही हूं तो जेलसी में 30 ग्लुनाइन 30 एकुनाइट 30 तिनों का कॉम्मिनेशन आप जरूर 30 ml पानी में यह आपका जो पानी का मात्रा है उसमें डाली डोजेस क्या है पूछ लेना कि बहुत वाइदा मिलेगा और प्रिवेंट के हिसाब से भी आप दे सकते हो जो उसको ठंडा सर्दी यह से जुखाम ना लगे कि वेदा चेंज होना शुरू हो चुका है अभी देखिएगा सुबा के टाइम प लेकिन उसको सापोर्ट देने के लिए हम लोग को कुछ सोचना परेगा उस सापोर्ट अब मतब जो आका हवा का गुज़ा ज्यादा है तो उत्तर का मतब नौट साइस से जो हवा आ रहा है उसको जरूर रोके कोई भी सिजन में दूसरे प्रिवेंट के हिसाब से अध्रक क पानी और उसके साथ थोड़ा सा काला मीट्चा मतब गोल मोरी जिसको हम लोग बेंगोली में बोलते हैं उसका पानी जरूर प्रोवाइट कीजिए और उसके साथ थोड़ा सा सहथ डाल दीजी थोड़ा सा तो जो मिक्सचर बनेगा या जो नैच्रल गारा बनेगा बहुत फ खोटा सा इंफॉर्मेशन देना था दे दिया अभी जे दो दिन वीडियो बॉन था अभी तो लागातार वीडियो आएगा चैनल को थोड़ा सा स्यार कीजिए मैं छोटा हो लेकिन हर टीप्स हर जो छोटा वीडियो बहुत मैनत से बनाता हूं बहुत सोच समझ के बाता है जो आप लोग को काम पिया गए नमस्कार